चलिए देखते हैं। Tax deduction at source क्या होता है? TDS. तो TDS जो है वो एक सिस्टम है जो कि इंट्रोड्यूस किया था इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। तो ये किस पे लगता है? सैलरी पे, कमीशन पे, प्रोफेशनल फीस पे, interest पे, रेंट पे, और ये डिडक्शन हो जाता है सोर्स पे ही। तो कैसे सोर्स पे होता है कि जैसे कि कोई सोर्स है, जैसे कि बैंक से अगर आपने एफडी किया तो एफडी के अंदर अगर आपका TDS बन रहा है तो बैंक उसको काट के देगा। तो सपोज कि सौ रुपये का, सौ रुपये TDS लगना है दस परसेंट, तो दस रुपये काट के बैंक नब्बे रुपये आपको दे देगा। तो वो डिडक्शन हो गया सोर्स पे ही, मतलब अलग से कुछ भरने की जरूरत नहीं है। अब जो बैंक है या जो भी रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है वो अब टैक्स उसको सबमिट कर देगी। तो ये किस पे लग रहा है? सैलरी पे, कमीशन पे, आपकी प्रोफेशनल फी, interest पे और रेंट पे। तो हम थोड़ा इसको interest के पॉइंट ऑफ व्यू समझते हैं, जहाँ पर बेसिकली सभी लोगों के लिए यूज़ की चीज़ें। तो देखते हैं कि तो मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल लिया है कि एक अंकल है और उनको फाइव लाख रुपीज़ की एफडी करवानी है फिक्स डिपॉजिट। तो एग्जांपल लिया मैंने आईसीआईसीआई बैंक का, यहाँ पर उसकी चार ब्रांचेस मैंने शो किए। तो अब अंकल को फाइव लाख की एफडी करवानी है, इनके पास ब्रांच फोर बड़ी नज़दीक पड़ रही है इनको, तो ब्रांच फोर में जाके फाइव लाख की एफडी करवा देते हैं। तो अब एफडी करवाने के बाद साल भर की एफडी करवाते हैं तो उसका रिटर्न और वो सिनारियो देखते हैं हम लोग कि उनको कितना TDS भरना पड़ेगा और उन्होंने क्या किया था। तो देखते हैं इसके अंदर कि एक साल बाद क्या हुआ है कि पाँच लाख की एफडी करवाई उन्होंने, इसका interest जो था वो सिक्सटी थाउजेंड बना, उस पर TDS उनको दस परसेंट देना पड़ेगा, तो TDS जो है वो छः हज़ार रुपये लगेगा। अब TDS work कैसे करता है कि देखिए, जैसे कि अगर आप किसी भी बैंक में अपन interest के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, अगर आप कोई भी बैंक में अगर एफडी करवाते हैं, एफडी के ऊपर बता रहा हूं मैं, एफडी करवाते हैं और उसका interest अगर दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा बनता है सालाना, टेन थाउजेंड या मोर देन टेन थाउजेंड, दस हज़ार एक रुपये भी अगर बनता है तो TDS पूरे अमाउंट पे अप्लाई हो जाएगा, interest अमाउंट पे, not the principal amount पे, interest अमाउंट पे अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि फाइव लाख की उन्होंने एफडी करवाई, सिक्सटी थाउजेंड उसका interest बना, तो सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर, क्योंकि दस हज़ार से ऊपर इनकम हो चुकी थी तो लिमिट के ऊपर चली गई थी, तो दस परसेंट जो इनका TDS कटेगा वो होगा छः हज़ार रुपये। ये कब है? दस दस हज़ार कब कटेगा दस परसेंट? जब इनका पैन कार्ड अपडेट होगा। पैन कार्ड अपडेट नहीं होगा तो ट्वेंटी परसेंट TDS कट जाएगा। तो अब ये गए भैया कि यार ये तो छः हज़ार बहुत ज़्यादा कट गया मेरा, तो क्या करूँ मैं, तो वैसे भी पेंशन पे कमाता हूँ, मेरी आ, मतलब ये तो आ, कम पड़ जाएगा मुझे पैसा, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तो मैंने एक्सपेक्ट किया था कि आएगा। तो अंकल जाते हैं सीए के पास, पूछते हैं कि यार ये इसका कुछ बताओ तरीका क्या है, कैसे बचे इससे। तो सीए उनको कुछ राय देता है, बोले एक काम करो अंकल, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड चलो, अभी देखिए दूसरे सिनारियो में अंकल क्या करते हैं, सीए के एडवाइस को मानते हैं। देखिए सीए ने उसको क्या क्या बताया। तो गए अंकल, अंकल ने बोला कि ठीक है अस्सी हज़ार एक ब्रांच में जमा कर दिए, अच्छी बात है। ब्रांच फोर में जहाँ पर उन्होंने पहले पाँच लाख डिपॉजिट किए थे वहाँ पर उन्होंने अब अस्सी हज़ार डिपॉजिट कर दिए। और एस बी आई भी पहुँच गए अंकल, आई सी आई सी को छोड़ के एस बी आई भी पहुँचे तो वहाँ पर भी अस्सी हज़ार का डिपॉजिट किया है कोई मेन ब्रांच में। और ब्रांच वन में पहुँच गए आई सी आई सी बैंक के, वहाँ पर इनने अस्सी हज़ार का वापस एफ डी करवाई। फिर एक और पहुँचे ये लोग ब्रांच टू में अस्सी हज़ार की एफ डी कराई और रिमेनिंग में सोचा कहाँ आप लोड लेंगे, एक लाख अस्सी हज़ार उनने ब्रांच थ्री में एफ डी करवा दी। इसका सिनेरियो क्या बन रहा है देखिए, मैंने यहाँ पर समझाया कि बैंक मैंने यहाँ पर नाम दे दिया है, ब्रांचेस नाम दे दिया है। अस्सी हज़ार का डिपॉजिट अगर ये करवाते हैं तो इनका interest जो है, मैंने एज्यूम कर रहा हूँ यहाँ पर कि जो interest रेट है वो ट्वेल्व परसेंट है, हालांकि ये भी है नहीं। तो इन्होंने क्या किया कि इनका जो interest बना वो सालाना नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बना, तो इस पर इनको कोई TDS कटवाने की जरूरत नहीं है। फिर अस्सी हज़ार पे इनका वापस से interest बना नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, फिर भी इस पर कोई इनको interest कटवाने की जरूरत नहीं है, TDS नहीं कटेगा इनका कोई। और ऐसे करते करते इनका अस्सी अस्सी हज़ार का जहाँ पेमेंट था वहाँ पर इनका कोई TDS नहीं कट रहा है। बट आईसीआईसीआई के थर्ड ब्रांच में इन्होंने एक लाख अस्सी हज़ार की एफडी करवाई थी, वहाँ पर इनका दस परसेंट TDS कट गया, क्योंकि वो जो थ्रेशोल्ड लिमिट थी दस हज़ार की, उससे ऊपर इनका interest सालाना बन चुका था। तो ये जो interest है ये इनका टू वन सिक्स जीरो यहाँ पर डिडक्ट हो चुका है। तो जहाँ पर पहले अंकल को छः हज़ार का interest लग रहा था, सॉरी TDS लग रहा था, वहाँ पर इनका अब इक्कीस सौ साठ का TDS ही लगेगा। अंकल अगर थोड़ी और मेहनत करते और ये अलग अलग बैंकों में जाके और कम की एफडी करवाते तो इनका TDS जीरो कटता। तो अब ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती है एक आदमी के थ्रू कि यार मैं कहाँ अलग अलग बैंक में जाऊंगा, अलग अलग चक्कर लगाऊंगा। तो उसके लिए क्या होता है तो थोड़ा बताता हूँ मैं आपको कि ये जो चीज़ें थी अपने TDS को थोड़ा समझा, तो TDS कैसे लग रहा था और कैसे लोगों ने इसको बचा लिया। पर इसको देखती थी गवर्नमेंट कि यार इस तरीके की कुछ चीज़ें चल रही है। तो हम लोग देखते हैं कुछ आगे क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें हुई है। तो section 194 ए जो होता है और 31 मई 2015 से पहले पहले ये सिस्टम जो मैंने बताया आपको बढ़िया तरीके से चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं आ रही थी इसके अंदर, क्योंकि TDS जो था वो कटता था अगर आपका interest दस हजार से ऊपर पहुंचता है पर बैंक पर ब्रांच, पर बैंक पर ब्रांच, यानी कि बैंक वाइज भी वो नहीं चल रहा था। आप एक ही बैंक की अलग अलग ब्रांचेस में अगर डिफरेंट डिफरेंट एफडीज करवाएंगे तो TDS नहीं डिडक्ट हो रहा था आपका, पर ब्रांच पर बैंक चल रहा था। तो इसको प्रोविजन को हटा दिया गया इकतीस पाँच दो हज़ार पंद्रह के बाद से। तो फिर इन्होंने क्या किया, बैंक वाइज सिस्टम को चालू कर दिया। अब TDS जो कट रहा है वो एक्चुअली पैन कार्ड इन लोगों ने ले लिया, तो पैन नंबर से वो सारा देख लेते हैं कि एक बैंक में कितना interest बन रहा है। तो बैंक वाइज इसको चला दिया है एक जुलाई 2015 से, तो अभी बैंक वाइज सिस्टम हो गया है। तो अब यहाँ पर इसको आप समझ लीजिए इसी ग्राफ को, ये ब्रांचेस जो मैंने लिखी है, अगर ये ICICI bank, SBI, Vijaya bank, Dena bank, आपका कोटक बैंक, एक्सिस बैंक, सब में अलग अलग एफडी करवा सकते हो। बट इतनी सारी चीज़ों से आपको गवर्नमेंट और भी कुछ ही देती है कि हम किस तरीके से इस चीज़ को अवॉइड भी कर सकते हैं। देखिए हर आदमी के पॉसिबल नहीं हो पाता है कि इतनी बैंकों में अकाउंट रखे और इतनी जगह जाए। एक सीनियर सिटीजन है जो interest पे अपनी इनकम, उसकी इनकम interest होती है, उस पर वो डिपेंड है भी, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या प्रोविजन किया है थोड़ा देखते हैं कि एक जुलाई 2015 के बाद तो ये से बैंक वाइज हो गया, तो उससे पहले भी लोग क्या करते थे कि 15G 15H form आता था, जो अगर फिल करते थे हम लोग तो वो TDS को हमारा अवॉइड करता था, TDS को नहीं काटता था। जो एग्जम्पशन लिमिट है उससे भी ऊपर अगर अपना जाता था तो TDS नहीं काटता था। तो वो किन लोगों के लिए अप्लाई था कि उन लोगों के लिए जिन लोगों की जो इनकम है वो एग्जम्पशन लिमिट से लेस देन होती थी, जो टैक्स स्लैब के दायरे में नहीं आते थे। तो अभी अभी एक्चुअली क्या है, जो ट्रेंड चल रहा है वो हर आदमी 15G 15H भर देता है, पर 15H 15G अगर जब आप फॉर्म भरेंगे तो एक प्रकार का ये डिक्लेरेशन होता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कि मेरा जो इनकम है वो मैं, मेरी जो इनकम है वो interest इनकम है सिर्फ, अगर मैं इसके अलावा और मेरी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और मैं इनकम टैक्स की कोई भी स्लैब के अंदर नहीं आता हूँ, तो हम लोग जब ये फॉर्म भरते हैं 15H 15G तो ये डिक्लेरेशन होता है वहां पर। बट एक्चुअली क्या चलन में ऐसा है कि सारे लोग इस 15H 15G को फॉर्म भर देते हैं। अभी 15H 15G होता क्या है, देखिए अगर आप सीनियर सिटीजन है या आप स्टूडेंट है या आपकी एक इनकम है, सोर्स ऑफ इनकम आपके फादर ने आपके नाम पे एफडी करवा दी है, तो आप बैंक जाए, उनसे बोले कि यार मुझे अलग अलग बैंक में अकाउंट नहीं खुलवाना है, मुझे इतना कॉम्प्लिकेशन नहीं चाहिए, तो 15H और 15G form आप वहां पर बैंक में भर देंगे तो आपका जो TDS है वो नहीं कटेगा। अब 15H और 15G में से 15H जो होता है वो सीनियर सिटीजन्स के लिए होता है, 60 और 60 साल से ऊपर लोगों के लिए, और 15G जो है वो एवरीबडी के लिए होता है, कोई भी भर सकता है इसको। तो I hope कि आपको TDS का थोड़ा सा interest वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, और ये कुछ तरीके थे जो आ, मैंने आपको बताए इसके अंदर, जिससे आप लीगल तरीके से TDS को आप अवॉइड कर सकते हैं। और आ, इसमें कोई इशू नहीं है, अगर आप डिक्लेरेशन देते हैं गवर्नमेंट को 15H 15G भर के तो आ, बहुत अच्छी बात है। तो I hope कि आप लोगों को TDS का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। Thank you friends, good bye.